हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप देखने जा रहे हैं सीटीआई प्रवेश परीक्षा के बारे में, ठीक है। उसके मॉडल पेपर को देखेंगे डीजल मैकेनिक से रिलेटेड, और उसके मॉडल पेपर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है उसको डिस्कस किया जाएगा इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक बने रहिए। चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले कि मैं कहना चाहूँगा कि आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए सोशल मीडिया ग्रुप पे। देखिए जो पहला क्वेश्चन है, generally there are two types of tyre, मतलब दो प्राय दो तरह के टाइप्स कौन से हैं टायर्स के। तो जो ऑप्शन होगा हमारा ट्यूब एंड ट्यूबलेस टायर होगा। क्यों ट्यूबलेस एंड ट्यूबलेस टायर लिया जाता है, ट्यूब एंड ट्यूबलेस टायर? क्योंकि आजकल दो तरह के टायर बहुत ही अधिक प्रचलन में है, ट्यूब टायर और ट्यूबलेस टायर। ट्यूबलेस टायर को ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है क्योंकि पंक्चर की कंडीशन में भी यह ज़्यादा चलता है। दूसरा जो क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन जो दे रहा है, the power generated within the engine is known as, यानी कि पावर जो जनरेट होता है इंजन के अंदर उसको किस नाम से जानते हैं? Indicated power, brake power, friction power, none of these. तो इसको हम इंडिकेटेड पावर के नाम से जानते हैं, जो कि बाद में पूरी गाड़ी को चलाता है इंडिकेटेड पावर, तथा उसे गाड़ी के सभी ऑपरेशन करने के लिए यूज किया जाता है। थर्ड है radiator tube is made of which metal. Radiator tube किसका बना होता है ये बताना है आपका। रेडिएटर ट्यूब किसका बना होता है? कास्ट आयरन का, एल्युमिनियम का, ब्रास का, स्टील का। तो रेडिएटर ट्यूब जो होता है ब्रास का बना होता है। और उसके बाद एक आता है रेडिएटर जो फिन्स, वो आपका किसका बना होता है? देखिए फिन्स जो होता है वो का, कापर के बने होते हैं। और रेडिएटर ट्यूब किसका बना होता है? ब्रास का बना होता है। ट्यूब यानी कि ब्रास का जो बना होता है, कूलेंट की हीट लेकर फिन्स को ट्रांसफर कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, चौथा। चौथा का आंसर देख लीजिए। What happened at the time of suction stroke in diesel engine, मतलब क्या घटित होता है सक्शन स्ट्रोक में डीजल इंजन के अंदर, ठीक है। डीजल इंजन में सक्शन स्ट्रोक टाइम क्या घटित होता है, क्या घटता है? Fuel is obtain, air is obtain, mixture is obtain, none of these. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा एयर is obtain. यहाँ पे सी आंसर गलत दिया है, पीडीएफ में गलत टाइप हो गया है। तो याद रखिएगा जब सक्शन होगा तो क्या होता है, सक्शन में हवा को अंदर खींचा जाता है ना सिलेंडर के अंदर, इसलिए एयर is obtain. इसमें देखिए क्यों ये गलत टाइप कर दिया है, ये कह रहा है कि हवा को कंप्रेस करके डीजल को जलाया जाता है, पेट्रोल इंजन में मिक्सर आता है, तो पेट्रोल इंजन की बात थोड़ी ना हो रही है। हम्म फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, पांचवा।
दिया है to handle a job which device is being use, यानी कि क्या करते हैं किसी जॉब को हैंड में पकड़ने के लिए, हैंडल में पकड़ने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग करते हैं, बेंच वाइस, स्पैनर, टोंग्स और क्लिपर्स। तो कोई भी जॉब हो उसे पकड़ने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, बेंच वाइज। जॉब को पकड़ने के लिए बेंच वाइज का प्रयोग किया जाता है। इसमें दो जबड़े होते हैं तथा इसको बेंच में फिट किया जाता है। नेक्स्ट जो वीडियो क्वेश्चन है हमारा, usually how many stroke are use to construct a diesel engine. बोल रहा है कितने स्ट्रोक का प्रयोग किया जाता है डीजल इंजन बनाने में। तो आप सभी को पता है चाहे डीजल इंजन हो चाहे पेट्रोल इंजन हो, उसमें दो या चार स्ट्रोक बनाए जाते हैं। डीजल इंजन दो व चार स्ट्रोक में बनाया जाता है। देखिए सक्शन, कंप्रेशन, इग्निशन, एग्जॉस्ट, ये सब पहले क्या होता है, देखिए ये आ, सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर पिस्टन जो बना होता है, ऐसे पिस्टन बना होता है और कनेक्टिंग रॉड से। तो क्या होता है जब ये ऊपर टॉप डेड सेंटर से नीचे की तरफ जाता है तो सक्शन, फिर टॉप डेड सेंटर से नीचे की तरफ बॉटम डेड सेंटर की तरफ गया तो सक्शन, और बॉटम डेड से फिर ऊपर की तरफ गया, ऊपर की तरफ गया तो कंप्रेशन, कंप्रेशन के बाद फिर क्या होगा, पावर, यानी कि जब यहाँ पे गैसें जो आई होंगी, मिक्सर आए होंगे, जलेंगे तो इसको पावर मिलेगा, उसी को इग्निशन यहाँ पे बोल रहा है। और जब इग्निशन हो जाएगा तो ये पिस्टन नीचे की तरफ आ जाएगा, फिर उसके बाद इसे पावर की तरफ ऊपर की तरफ जाएगा तो जितने भी एग्जॉस्ट गैस है बाहर निकलेगा, उसी को एग्जॉस्ट स्ट्रोक। तो याद रखिएगा कितने स्ट्रोक होते हैं, suction stroke, compression stroke, power stroke जिसे इसमें इग्निशन स्ट्रोक दिया गया है, और एग्जॉस्ट स्ट्रोक, चार स्ट्रोकें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, reamer is made of which of the following metal. जो रीमर है किस मटेरियल का बना होता है उसको बोल रहा है, किस मेटल का बना होता है, steel, cast iron, brass, steel, tool steel. तो जो रीमर है वो हमारा टूल स्टील का बना होता है। रीमर टूल स्टील को बनाए जाते हैं, इनका काम में बनाए गए होल की फिनिशिंग के लिए किया जाता है रीमर का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आठवां है, which of the following bearing are also known as anti friction और बियरिंग पर फ्रिक्शन। बोल रहा है कि इसमें किस बियरिंग को एंटी फ्रिक्शन बियरिंग और पर फ्रिक्शन नाम से जानते हैं। पेडेस्टल बियरिंग को, रोलिंग कंटेक्ट बियरिंग को, कॉलर बियरिंग को, सॉलिड बियरिंग को। तो करेक्ट ऑप्शन हमारा रोलर रोलिंग कंटेक्ट बियरिंग को किस नाम से जानते हैं, एंटी फ्रिक्शन अथवा ब्रिंग्स पर फ्रिक्शन के नाम से जानते हैं। देखिए यहाँ पे इसका सॉल्यूशन भी दिया है। रोलिंग भव्य बोरिंग, इसमें रोलर होते हैं जिसके चलते इसमें फ्रिक्शन बहुत कम होती है, स्मूथ चालन के लिए बहुत उपयोगी होती है।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है नाइन नंबर का, bearing is made up of which metal. जो बियरिंग है वो किस मेटल से बनाए जाते हैं? तो कास्ट आयरन से या स्टील से, ब्रास से, एल्युमिनियम से, नन ऑफ these. तो जो हमारा बियरिंग है वो कास्ट आयरन या स्टील के बनाए जाते हैं। बियरिंग ढलवा लोहा के बनाए जाते हैं। इस्पात का भी इस-, भी इस्तेमाल किया जाता है बियरिंग। इनमें जंग नहीं लगता तथा टेम्परेचर रेजिस्टेंट तथा ड्यूरेबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां, दिया है which type of coolant is use in four stroke engine. मतलब किस तरह के कूलेंट, कूलिंग सिस्टम को प्रयोग किया जाता है, कूलिंग के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? Water, air, current, none of these. तो फोर स्ट्रोक इंजन में कूलिंग के लिए हम वाटर का इस्तेमाल करते हैं, पानी का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा और अवेलेबल, बहुत ही सस्ता साधन है और हर जगह अवेलेबल है। इसमें पानी का इस्तेमाल किया जाता है, औरों के मुकाबले ज़्यादा एफिशिएंट होता है तथा प्रभावी अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर दिया है, what is given in petrol engine for ignition. मतलब पेट्रोल इंजन में क्या इग्निशन के लिए दिया जाता है? Valve, spark plug, piston ring, crank. तो आप सभी को पता है पेट्रोल इंजन में क्या प्रयोग किया जाता है, ये याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर इंटरव्यू वगैरह में भी पूछ लिया जाता है। तो हमारा करेक्ट आंसर जो होगा स्पार्क प्लग होगा। बहुत से लोग जो नहीं जानते हैं वो फटाक से डीजल इंजन बो, वो बोल देते हैं, इंजेक्टर, इंजेक्टर बोल देते हैं। खैर इंजेक्टर तो ऑप्शन में भी नहीं दिया है, ऐसा कंफ्यूजन ना हो। पेट्रोल इंजन होगा तो इसमें स्पार्क प्लग यूज होगा, और डीजल इंजन होगा तो उसमें स्पार्क प्लग के जगह पे क्या होता है, इंजेक्टर होता है, याद रखिएगा। देखिए स्पार्क प्लग के द्वारा चिंगारी उत्पन्न की जाती है जिससे मिक्सर को जलाया जाता है और पावर को उत्पन्न किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is use to measure external dimension. बताइए कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसे हम एक्सटर्नल डायमेंशन मापने के लिए यूज करते हैं? Outside calipers, inside calipers, scriber, punch. तो देखिए सबको मैं बता दूं, पहले तो आउटसाइड कैलिपर्स इसका करेक्ट आंसर होगा, और जैसा कि बाहर का एक्सटर्न, एक्सटर्नल डायमेंशन मापना है तो। इनसाइड से कैलिपर से क्या मापते हैं, अंदर की डायमेंशन को नापते हैं। स्क्राइबर किस काम में आता है, ख, मतलब स्क्राइबर खरोच के लिए, निशान बनाने के लिए स्क्राइबर का प्रयोग करते हैं। पंच का प्रयोग किसके करते हैं, पंच का प्रयोग हम लोग पंचिंग के काम करने के लिए करते हैं। इस पे हम वीडियो बनाए हुए हैं मेजरिंग और मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे, देख लीजिएगा, वो भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से भी क्वेश्चन आ रहे हैं आपके डीजल मैकेनिक में। दिया है आउटसाइड कैलिपर से हम बाह्य विमाओं को नाप, नाप सकते हैं तथा बाद में स्केल में एक्यूरेट विभागों को माप सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नंबर दिया है, how many heads do a double spanner have. मतलब बोल रहा है कि कितने डबल स्पैनर जो होता है कितने हेड्स रखते हैं। तो जैसा कि डबल नाम ही है तो दो रखते होंगे, आपको कंफर्म पता होना चाहिए। Double ended spanner have two heads, ठीक है, कितने हेड्स रखते हैं, दो। विच हैव डिफरेंट साइज, जिसके साइज क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं, अलग अलग होते हैं। Nut or bolt can be easily open, जिससे कि नट और बोल्ट को क्या कर सकते हैं, इजीली ओपन कर सकते हैं आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चौदह नंबर को देखिए, दिया है automobiles gear are made up dot dot metal. मतलब बोल रहा है कि ऑटोमोबाइल के जो गियर होते हैं वो किस मेटल का बना होता है, तो आपको पता होना चाहिए जो वो है क्रोमियम में मैग्नीज स्टील का बना होता है ऑटोमोबाइल के गियर। और टाइप्स ऑफ गियर में भी इंपॉर्टेंट है, आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टाइप्स ऑफ गियर के क्वेश्चन भी और उसके वीडियो, उसको भी देख लीजिएगा। देखिए दिया है गियर के बारे में, chromium manganese steel is used to make automobile gear, this strong metal does not wear off easily. बोल रहा है कि जो बनाया जाता है ना क्रोमियम मैग्नीज का, इससे आसानी से क्या नहीं होता है, वियर नहीं होता है, घिसता नहीं है जल्दी इस मेटल, इसलिए गियर का प्रयोग इसी से करते हैं। क्योंकि गियर में क्या होता है, दो गियर आपस में मैच होकर ही तो चलते हैं, घर्षण अधिक होता है तो घिसने का चांस ज़्यादा रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। दिया है the trunk converter is similar to which of the following shape. जो ट्रंक का कन्वर्टर होता है वो किस शेप में होता है, किसके सिमिलर होता है उसका शेप, फ्लूइड व्हील का, गियर्स का, कपलिंग का, प्लेट का। तो जो ट्रंक कन्वर्टर होता है वो सिमिलर होता है किसके समान, फ्लूइड व्हील का। देखिए फ्लूइड व्हील, क्या हो गया, एक मिनट सॉरी। देखिए फ्लूइड व्हील टार्क कन्वर्टर की तरह होता है तथा यह फ्लाई व्हील की तरह होता है जो कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर दे रहा है, in which of the following system the fuel tank is placed below the level of the carburettor. मतलब किस टाइप के सिस्टम में जो फ्यूल टैंक होता है उसको रखा जाता है कार्बोरेटर के नीचे। तो बताइए, फोर्स फीड सिस्टम में, ग्रेविटी फीड सिस्टम में, बोथ, नॉन ऑफ these में। तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा फोर्स फीड सिस्टम। क्यों फोर्स फीड सिस्टम होता है उसका सॉल्यूशन देख लीजिए। फोर्स फीड सिस्टम में फ्यूल को फोर्स के द्वारा लिफ्ट किया जाता है जिससे मोटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह number, the main function of lubrication oil is reduce which of the following. बोल रहा है कि जो मेन फंक्शन होता है, मुख्य कार्य होता है लुब्रिकेंट ऑयल का, वो क्या कम करने के लिए होता है इनमें से, स्लज को कम करता है या फिर कोगुलेशन को, फ्रिक्शन को, वियर को। तो इसका करेक्ट आंसर होगा जो लुब्रिकेटेंट ऑयल होता है वो फ्रिक्शन को कम करता है। हमें पता है कि ऑटोमोबाइल में सारे पार्ट एक दूसरे से या तो स्लाइडिंग मोशन में होगा या रोटरी मोशन में या होता रहता है, और जिससे कि दो पार्ट में इसमें घर्षण उत्पन्न होता रहता है। इस घर्षण को कम करने के लिए हमें क्या लुब्रिकेटिंग ऑयल का इस्तेमाल करना पड़ता है। देखिए, स्नेहल तेल में जुड़े पार्ट्स के बीच उपयोग किया जाता है तथा यह घर्षण कम करने के लिए उपयोग में लाया जाता है और लाइफ भी बढ़ा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह number, always put the valve on the head the cob. ये जो वाल्व के हेड्स हैं कितने एंगल पे होते हैं कोब? तो वाल्व के क्लियरेंस का कारण हेड पर प्राय 45 अंश पे रखा जाता है, यानी कि करेक्ट ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा 45 नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं 19 नंबर। देखिए वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है लेकिन आपको धैर्य के साथ देखना है, क्योंकि सिलेक्शन पाना है तो ये सारी मेहनत तो करना ही पड़ेगा, बिना मेहनत का फल कैसा। देखिए valve spring is made of which metal. Valve की जो स्प्रिंग है किस मेटल का बना होता है? तो याद रखिएगा वाल्व का स्प्रिंग जो है क्रोम वेनेडियम स्टील का बना होता है। क्रोम वेनेडियम स्टील एक मिश्र स्टील है जिसका प्रयोग स्प्रिंग बनाने में किया जाता है और यह मजबूत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर दिया है a cylindrical block built in a single piece. ठीक है, सिलेंडर ब्लॉक होता है, क्या बना होता है? एक सिंगल पीस में बनाता है, known as single cylinder, monoblock cylinder, block single cylinder, tri cylinder. तो मोनो ब्लॉक सिलेंडर, देखिए सिलेंडर ब्लॉक को मोनो, मोनो क्यों, मोनो का मतलब होता है एक, ठीक है, इसलिए मोनो ब्लॉक सिलेंडर कहा जाता है। इससे मोनो ब्लॉक सिलेंडर कहते हैं सिंग, सिलेंडर ब्लॉक को जो एक पीस में बना होता है। इसमें बड़ी तथा हेड सिंगल पीस में बने होते हैं। इसे कास्ट करने करके बनाया जाता है, यानी कि कास्ट आयरन का बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस number, which tool is used when fitting rings in the piston. मतलब किस टूल का प्रयोग करते हैं जब फिटिंग किया जाता है रिंग्स को पिस्टन के, पिस्टन में जब रिंग को फिट किया जाता है तो आप सभी को पता है कि क्या होता है, रिंग एक्सपेंडर टूल्स होता है जब फिट किया जाता है या निकाला जाता है। रिंग एक्सपेंडर टूल का प्रयोग यह रिंग को आसानी से सिलेंडर में फिट कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं बाईस number, what do you call a periphery in which the exhaust valve and the inlet valve are both open. मतलब उस सिस्टम को का, पे, क्या कहेंगे जो पेरीफेरी पर जब एग्जॉस्ट वाल्व और इनलेट वाल्व दोनों ओपन रहते हैं तो उसे ओपन लैप कहेंगे, ओवरलैप कहेंगे, क्लोज लैप कहेंगे या ओवर सैप कहेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर क्लोज लैप कहेंगे। इसे क्लोज लैप भी कहते हैं, यह बहुत थोड़े समय के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईस नंबर, दिया है piston ring is made of, मतलब पिस्टन का रिंग है वो किसका बना होता है? तो आप सभी को पता है पिस्टन रिंग हमारा किसका बना होता है, कास्ट आयरन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, चौबीस number. Piston ring cast iron का बना होता है, क्यों बना होता है कि कास्ट आयरन जल्दी घिसता नहीं है और उस पर जंग भी नहीं लगते। चौबीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, दिया है the engine convert heat into which of the following work. Engine किसको कन्वर्ट करता है हीट इनटू, मतलब जो उसका उष्मा है किसमें कन्वर्ट कर देता है, मैकेनिकल एनर्जी में, केमिकल एनर्जी में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में या मैग्नेटिक एनर्जी में। आपको बताना है किसमें कन्वर्ट करता है। तो जो है इसका करेक्ट आंसर मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। देखिए इंजन को मैकेनिकल एनर्जी कार्य में परिवर्तित करता है, इसे उसमें में गाड़ी के पार्ट्स को मूवमेंट मिलता है तथा कुछ भी काम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप सभी को पता होना चाहिए बिल्कुल। देखिए what is the mean of TDC. TDC का मतलब क्या होता है, तो सबका पता होता है टॉप डेड सेंटर ना, टॉप डेड सेंटर होता है टीडीसी का full form top dead centre. तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, टॉप हेड सेंटर दिया है डी के जगह, ये नहीं कि टॉप डोमेस्टिक सेंटर मार दीजिएगा। करेक्ट आंसर इसमें टॉप हेड सेंटर है। थोड़ा इसको घुमाने की कोशिश किया है, बहुत से एग्जाम में आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। टॉप डेड सेंटर मतलब ऊपर का भाग, वही टॉप हेड सेंटर बोला है, तो सी ऑप्शन सही होगा। इसे टॉप डेड सेंटर कहते हैं। जब पिस्टन इंजन में टॉप में होता है तो यह पॉइंट मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे दिया है I H P is always from B H P, यानी कि इंडिकेटेड हॉर्स पावर is all हमेशा क्या होता है बी एच पी से लोअर होता है, हायर होता है, इक्वल होता है, कोई नहीं होता है। तो याद रखिएगा ये हमेशा हायर होता है। I H P is always from B H P. I H P indicated horse power, B H P यानी कि brake horse power, I H P हमेशा बी एच पी से ज़्यादा होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्ताईस number, the diameter of the diameter of cylinder is known as. जो डायमीटर होता है सिलेंडर, ये सिलेंडर है, इसके जो डायमीटर होगा इसको किस नाम से जानते हैं, तो आप सभी को पता होगा इसको बोर नाम से जानते हैं। ठीक है, सिलेंडर के व्यास को ही हम बोर कहते हैं, सिलेंडर के व्यास को बोर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अट्ठाईस number, who combines air and gasoline in the appropriate amount. मतलब कौन सा ऐसा पार्ट है जो किसको कंबाइन करता है, मिलाता है एयर और गैसोलीन को एक उचित मात्रा में। तो हमारा कार्बोरेटर होगा, वाल्व होगा, साइलेंसर होगा या रेडिएटर होगा। तो आप सभी को पता है कार्बोरेटर का कार्य क्या है, एयर और फ्यूल के मिक्सर को मिक्स करना। कार्बोरेटर हवा पेट्रोल के एक अनुपात में मिलाता है, यह एक तरह का मिक्सिंग चैम्बर है कार्बोरेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं।
प्लीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आप मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हो तो सब्सक्राइब कर ले, इसी से हमारा मोटिवेशन मिलता है। देखिए उनतीस नंबर का question, how many parts does an oil filter system have. Oil filter system जो है वो कितने पार्ट को रखा है? तो दो पार्ट को रखा रखता है। Oil filter system has two parts, filter element और मेटलिक केसिंग। तो क्या क्या होता है ऑयल फिल्टर में? फिल्टर का जो फिल्टर का एलिमेंट होता है और मेटलिक केसिंग होता है। नेक्स्ट है what kind of the treatment is metal spraying? Permanent, half permanent, temporary, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो ट्रीटमेंट किया जाता है मेटल स्प्रेइंग में वो परमानेंट होता है। अस्थायी तरह का उपचार इसमें पेंट की जगह मेटल स्प्रेइंग का इस्तेमाल किया जाता है, यह उतरता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे इकतीस नंबर देखते हैं। देखिए इकतीस नंबर का जो क्वेश्चन दिया है वो दे रहा है what is the size of plugs that are use in Indian vehicle. मतलब प्लग का साइज बताना है जो इंडियन व्हीकल में यूज किया जाता है। Five M M, eight M M, eleven M M, thirteen M M. तो करेक्ट आंसर हमारा सी होगा, इलेवन एम एम। भारतीय गाड़ियों में स्टैंडर्ड के अनुसार ग्यारह एम एम का प्लग प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है while using the higher rate charger the temperature of electrolyte should not be increase by how much degrees. मतलब जब हम हाई रेट चार्जर का इस्तेमाल करते हैं, मतलब बहुत ही अधिक तेज चार्जर का इस्तेमाल करते हैं, तो जो टेम्परेचर है इलेक्ट्रोलाइट का किससे अधिक नहीं बढ़ना चाहिए, ये बताना है। बैटरी के अंदर, बैटरी को जब चार्ज करते हैं हायर रेट से, तो जो उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट होता है कितने डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए, तो 53 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। देखिए दिया है 53 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं बढ़ने देना चाहिए, इससे इलेक्ट्रोलाइट खराब हो जाता है तथा बैटरी भी खराब हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, which tape is use in the connection of the motor. मतलब किस टेप का प्रयोग किया जाता है कनेक्शन में मोटर का? पीवीसी, रबर, प्लास्टिक, कैम्ब्रिक। तो करेक्ट आंसर हमारा कैम्ब्रिक होगा। मोटर के कनेक्शन में वारिस क्रिम्बिक टेप का प्रयोग करते हैं तथा यह तापमान को सहन कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन चौंतीस number, brake drum is made of. जो ब्रेक ड्रम है किसका बना होता है? Aluminium, steel, cast iron, plastic. तो ब्रेक ड्रम ही जो वो बना होता है हमारे कास्ट आयरन का। तो ब्रेक ड्रम क्या होता है कास्ट आयरन से, इसका क्या मतलब क्यों बनता है, आइए देखते हैं।
देखिए जो ब्रेक ड्रम होता है वो कास्ट आयरन का बना होता है। कास्ट आयरन बहुत ही सॉलिड होता है, साथ ही हाई स्ट्रेंथ वाला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है power formulated in cylinder is known as. Power जो फार्मुलेट किया जाता है सिलेंडर के अंदर उसको क्या नाम से जानते हैं? अभी मैंने बताया इंडिकेटेड हार्स पावर, इसका फार्मूला याद रखिएगा। देखिए इसका फुल फॉर्म क्या होगा, सिलेंडर के अंदर तैयार की गई पावर को आईएचपी यानी कि इंडिकेटेड हार्स पावर और बी या बीएचपी से हमेशा बड़ा होता है, तो बीएचपी का full form brake horse power याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छत्तीस number, the thickness of the wire in the vehicle is determined by which of the following. जो थिकनेस है वायर्स का व्हीकल के अंदर किससे निश्चित किया जाता है? लोड से, वेट से, इंजन की स्पीड, इंजन से या स्पीड से। तो मैं बता दूं जो वायर होता है व्हीकल के अंदर ऑटोमोबाइल में यूज किया जाता है वो उसके लोड के द्वारा निश्चित किया जाता है। तारों की मोटाई लोड के हिसाब से तय की जाती है। वाहन की लोड क्षमता कम है या ज़्यादा, तारों की मोटाई उसी से तय करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीस number, what kind of horn is use more in buses and truck. किस प्रकार का हॉर्न्स का प्रयोग करते हैं बसों और ट्रकों में? एयर प्रेशर का, इलेक्ट्रिक प्रेशर का, हाइड्रोलिक प्रेशर का, वैक्यूम प्रेशर का। तो जो यूज किया जाता है बस और ट्रक में एयर प्रेशर यूज किया जाता है हॉर्न का। एयर प्रेशर हॉर्न का प्रयोग किया जाता है क्योंकि उनके डिजाइन के अनुरूप तथा लाउड भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many amperes of electric outgo is consume in the process of self start vehicle. Self start vehicle में कितने एम्पियर इलेक्ट्रिक कंज्यूम होता है ये बताना है, कितना खर्च होता है। पंद्रह से तीस एम्पियर, सत्तर से सौ एम्पियर, बीस से पचास एम्पियर, अनसर्टेन। तो जो एम्पियर यूज होता है सेल्फ स्टार्टर द्वारा वो होता है पंद्रह से तीस एम्पियर। सेल्फ स्टार्टर पंद्रह से तीस एम्पियर विद्युत खर्च करते हैं, इसके लिए गाड़ी में बैटरी दी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, अड़तीस के बाद उनतालीस दिया है where is the car is parking sensor located. Car parking sensor कहाँ पे स्थित होता है? स्टा, स्टारिंग पे, ऑन विंडो पे, हेडलाइट पे या बम्पर पे। तो कार पार्किंग सेंसर जो होता है वो बम्पर पे होता है। पार्किंग सेंसर बम्पर पर लगा होता है जिसे पार्किंग करते समय कार के मॉनिटर पर अपनी स्थिति को देखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है when tyre pressure is low consumption of fuel will be low, high, very high, same. बोला है कि जब टायर में प्रेशर कम होगा तो फ्यूल का कंजप्शन कितना होगा, कैसा होगा, खर्च अधिक होगा, कम होगा, कम होगा, अधिक होगा, बहुत अधिक होगा कि समान बना रहेगा। तो खर्च अधिक होगा अगर टायर का प्रेशर कम है तो। टायर का दबाव कम रहने पर ईंधन की खपत ज़्यादा होती है, गाड़ी पर ज़्यादा लोड पड़ता है, टायर दबाव उचित रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, In cold countries which of the following is use to provide heat to the vehicle driver. मतलब कोल्ड कंट्रीज में कौन सा हीट व्हीकल ड्राइवर को दिया जाता है? AC, cab heater, radiator, exhaust pipe. तो करेक्ट आंसर हमारा कैब हीटर हो जाएगा। कैब हीटर का प्रयोग किया जाता है, एसी से काम नहीं चलता है क्योंकि बाहर की हवा ज़्यादा ठंडी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the other name of self starter? Self starter का दूसरा नाम क्या है? Self relay, cutout, voltage regulator, cranking motor. तो करेक्ट आंसर जो हमारा होगा डी होगा, क्रैकिंग मोटर नाम से सेल्फ स्टार्टर को और जानते हैं। क्या होता है सेल्फ स्टार्टर को क्रैंकिंग मोटर के नाम से भी जाना जाता है। यह बहुत छोटी मोटर होती है जिसके द्वारा इंजन स्टार्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन तैंतालीस नंबर देखिए दिया है, which of the following carburettor is used in motor vehicle. Motor vehicle में किस प्रकार का कार्बोरेटर का प्रयोग करते हैं? Down draft carburettor, up draft carburettor, parallel carburettor या साइड ड्राफ्ट कार्बोरेटर। तो करेक्ट आंसर हमारा डाउन ड्राफ्ट कार्बोरेटर होगा। क्या होता है डाउन ड्राफ्ट कार्बोरेटर? देखिए जो डाउन ड्राफ्ट कार्बोरेटर है वो हवा की स्पीड को कम होने के बावजूद भी पेट्रोल का अच्छी तरह मिक्स करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, चौवालीस number, what is the other name of wet type air. Wet type air का दूसरा नाम क्या है? आयल बेथ। देखिए oil bath air cleaner, wet type air का दूसरा नाम है oil bath. Oil bath air cleaner भी कहते हैं क्योंकि इसमें हवा आयल के संपर्क में होकर जाती है, सारी अशुद्धि तेल में रह जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंतालीस number, which instrument is use to protection the vehicles engine from dust and soil. मतलब किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग हम सुरक्षा करने के लिए, व्हीकल की सुरक्षा करने के लिए, इंज, व्हीकल इंजन की सुरक्षा करने के लिए किससे? डस्ट और सॉइल से करते हैं। किस इंस्ट्रूमेंट का? एयर फिल्टर, कार्बोरेटर, ब्रेक या एसी। तो आप सभी को पता है कि एयर फिल्टर का प्रयोग डस्ट और सॉइल से बचाव के लिए किया जाता है इंजन को। एयर फिल्टर का प्रयोग किया जाता है, यह हवा को छानकर साफ कर कार्बोरेटर में भेजता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, छियालीस number, at what degree should be crank shaft, sorry crank shaft made to rotate in order to achieve power stroke. मतलब किस प्रकार का क्रैंक शाफ्ट का यूज करते हैं, कितने डिग्री का पावर स्ट्रोक प्राप्त करने के लिए। तो करेक्ट आंसर 180 डिग्री। जब क्रैंक शाफ्ट 180 डिग्री पे घूमता है तब पावर स्ट्रोक मिलता है क्योंकि इसमें ऊर्जा उत्पन्न होती है सिलेंडर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतालीस number, what is the mean of CC. CC का मतलब क्या होता है?
तो क्यूबिक सेंटीमीटर आप सभी को पता होना चाहिए, सीसी को क्यूबिक सेंटीमीटर होता है। यह इंजन की घनत्व को दर्शाता है कि इंजन में कितना फ्यूल एक साथ जल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। देखिए 48 नंबर का क्वेश्चन है, ring rim is vehicle is made up of, यानी कि रिंग या रिम व्हीकल में जो होता है किस मटेरियल का बना होता है? एल्युमिनियम का, स्प्रिंग स्टील का, आयरन का, कास्ट आयरन का। तो करेक्ट आंसर स्प्रिंग स्टील का बना होता है। बड़ी गाड़ियों में लगा रिंग स्प्रिंग स्टील का बना होता है, जंग नहीं लगता, फ्लेक्सिबल तथा मजबूत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनचास number, what kind of tyre are used in tractor, मतलब किस प्रकार का टायर्स का प्रयोग करते हैं ट्रैक्टर में? Low pressure, high pressure, both, balloon type. तो करेक्ट आंसर जो होगा लो प्रेशर टाइप जो टायर होता है उसको हम ट्रैक्टर में यूज करते हैं। देखिए लो प्रेशर टायरों का प्रयोग ट्रैक्टरों में किया जाता है क्योंकि इनको लोड के लिए प्रयोग किया जाता है, ना कि स्पीड के लिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा पचास number, how many types of shock absorber are there, मतलब कितने शॉक एब्जॉर्बर का प्रयोग करते हैं, कितने टाइप्स का, फ्रिक्शन टाइप का, हाइड्रोलिक्स टाइप का, केयरमैन, ए और बी दोनों। तो करेक्ट आंसर देखिए जो शॉक एब्जॉर्बर टाइप होता है वो फ्रिक्शनल भी होता है और हाइड्रोलिक्स भी होता है, यानी कि हमारा डी ऑप्शन सही होगा। शॉक एब्जॉर्बर दोनों तरह के होते हैं, ये फ्रिक्शनल भी और हाइड्रोलिक्स भी। हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो वीडियो में हमने आपको पचास क्वेश्चन करवाया जो कि हमें एक्स, एक्सपेक्टेड लगा। आ, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके एग्ज़ाम के लिए मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाए और अच्छा कॉलेज मिले। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, जो कि आपको सीटीआई प्रवेश परीक्षा मॉडल पेपर का हिस्सा बना। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक इसे सोशल मीडिया पे शेयर करें अपने डीजल मैकेनिक ग्रुप में। Thanks for watching this videos.